चौदह महीना पंद्रह महीना हो रहा है, चौदह और पंद्रह महीना के बीच में हो रहा है।
जी। जी, जी। जी, जी।
आज से लगभग चार महीने पहले हम लोग पौधा का वीडियो बनाए हुए थे इसी प्लॉट पर, और उस समय पौधा का हाइट कितना था चाचा, और आज आपका तीन महीना में कितना पौधा ग्रोथ लिया है?
जी। जी। उस वक्त मेरा पौधा लमसम आठ से लेकर के दस तक था। अभी जो है ना पंद्रह से लेकर अठारह फीट तक जो है ना पौधा है।
हमको और बताइए कि जो पौधा आपका सूखा था वो बड़ा होने के बाद कोई पेड़ सूखा है?
जी ना, बड़ा होने के बाद नहीं सूखा है।
यानी जो भी पेड़ सूखा होगा वो सौ से डेढ़ सौ दिन के पहले सूख गया होगा।
जी हाँ, पहले ही सूखा था।
महोगनी का एक खासियत है कि एक बार पौधा लग जाएगा उसके बाद ये सूखेगा नहीं। इसमें पाँच।
बहुत इत्मीनान से जो है ना काम।
अच्छा, जो पौधा आपका सूख गया था क्या पौधा वो मिला आपको?
टोटल मिला, उससे फाजिल मिला।
ज़्यादा मिला है
जी लकड़ी के बारे में क्या है कि इसका जहाज़ भी बनता है।
जी।
बहुत बेहतरीन जो है ना लकड़ी है। बंदूक का कुन्ना भी बनता है और बहुत सा सामान बताए थे।
नमस्कार, प्रणाम। मैं Prakash Singh, Shiv Shakti farming YouTube channel के माध्यम से हम लोग फिर से एक नए वीडियो में खड़े हैं एक प्लॉट पर, जहां पर एक किसान ने अफ्रीकन sweteniya mahogany का पौधा हमारी कंपनी से शिव शक्ति एग्रीटेक लिमिटेड से लगाए हुए हैं। और इस पौधा का अभी पंद्रह महीना कंप्लीट हो चुका है। और इसमें हम लोग कुछ दिन पहले भी एक वीडियो बनाए हुए थे, लगभग तीन चार महीने पहले। तो उस समय हम लोग पौधा का देखे थे कि क्या ग्रोथ है और क्या उसमें किसान जो है ट्रीटमेंट समय समय पे क्या करते हैं और हमारे कंपनी का जो प्रॉपर गाइडलाइन है वो सब मिलता है कि नहीं इनको। और फिर से हम लोग उसी वीडियो में हैं, उसी प्लॉट पर खड़े हैं। और पौधा उस समय जो हाइट था पौधा का, उस हाइट से अभी तीन महीना में काफ़ी अच्छा डेवलप भी किया। और ठंडी में स्पेशल सर्दी के मौसम में हमें किस तरह पौधे का देख रेख करना चाहिए और खरपतवार किस तरह निकालना चाहिए और पौधा में कितने दिनों के अंतराल में पानी देना चाहिए, ये सब चीज़ हम जानेंगे किसान के माध्यम से ही। किसान से मैं रूबरू करवाऊंगा आपको। पौधा लगभग जो भी पौधा है आपको एक रेशियो का इसमें पौधा है और पौधा का मोटाई भी देख लेंगे, काफ़ी अच्छा है। पौधा मोटाई प्लस लंबाई लेकर के चल रहा है और अभी तक पौधे में कोई इफेक्ट नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग बने रहिए इस वीडियो में, हम लोग आगे आपको और दिखाएंगे पूरे वीडियो। जैसा कि मैंने आपको बताया हूं कि मैं उन किसान के प्लॉट पे खड़ा हूं और चचा जी भी उपलब्ध आ चुके हैं अभी इस प्लॉट पर। और ये पौधा जो लगा हुआ है पिछले दो अक्टूबर 2022 में लगा हुआ है, यानी पौधा का कंप्लीट लगभग समझिए कि चौदह महीना पंद्रह महीना हो रहा है, चौदह और पंद्रह महीना के बीच में हो रहा है।
जी, जी। जी। जी, जी। जी, जी।
आज से लगभग चार महीने पहले हम लोग पौधा का वीडियो बनाए हुए थे इसी प्लॉट पर, और उस समय पौधा का हाइट कितना था चाचा, और आज आपका तीन महीना में कितना पौधा ग्रोथ लिया है?
जी। जी। उस वक्त मेरा पौधा लमसम आठ से लेकर के दस तक था। अभी जो है ना पंद्रह से लेकर अठारह फीट तक जो है ना पौधा है।
यानी कि उस समय जो हम लोग आज से लगभग तीन चार महीने पहले जो वीडियो बनाए थे उसमें हमारे महोगनी का जो पौधा था वो लगभग आठ से दस फीट के रेशियो में था।
जी, जी।
और अभी हमारा जनरल जो पौधा है, यानी कि समझिए कि 90 परसेंट पौधा एक रेशियो का है और कुछ पौधा इसमें छोटा भी है, जो शायद रिप्लेसमेंट मिला था उस समय उसको पौधा है।
जी। जी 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 जी। जी।
तो यानी 15 से 18 फीट का हाइट पौधा हमारा ले चुका है। और किस चीज़ का पौधा है चाचा जी ये?
इसमें mahogany और सागवान दोनों है।
mahogany और सागवान दोनों लगाए हुए हैं।
जी जी।
mahogany ये कहाँ से लिए थे आप?
ये टिश्यू कल्चर से लिए थे शिव शक्ति कंपनी।
SHIVASHAKTI कंपनी से आपने mahogany लिया था और टिश्यू कल्चर सागवान भी लिए हुए थे।
जी जी।
इसी प्लॉट में लगा हुआ है दोनों पौधा?
जी, दोनों दोनों पौधा इसी में है।
अच्छा चाचा जी, इसमें फल भी आता है इस पौधा में, अभी तक फल आया है कि नहीं?
अभी तक तो फल नहीं आया है।
लोग लेकिन कंपनी वाले लोग तो बताए होंगे कि इसमें फल आता है।
हाँ, बताए थे कि फल आएगा इसमें।
अच्छा, इस लकड़ी के बारे में चल जानते हैं कि क्या क्या चीज़ बनता है? यानी चाचा जी को काफ़ी अच्छा नॉलेज है इस पौधे के बारे में। इसको अफ्रीकन sweteniya mahogany कहा जाता है, जो होंड्रक और क्यूबन प्रजाति का होता है, जो अपने इंडिया में समझिए कि एशियन mahogany और अफ्रीकन mahogany ki kheti की जाती है। स्पेशली जो ये mahogany होता है, ये लाल mahogany भी कहा जाता है इसको, क्योंकि इसका जो ये नेचुरल लाल होता है, इसको पेंट पॉलिश करने की ज़रूरत नहीं होती है। और इस लकड़ी का दुनिया में कोई ऐसा चीज़ नहीं है जो हम नहीं बनवा सकते हैं, यानी फर्नीचर के मामले में सभी चीज़ बनवा सकते हैं, जंगला चौखट केवाड़ी सभी चीज़ बनवा सकते हैं।
जी।
इसका इस्तेमाल रेलवे में भी होता है और संगीत वाद्य यंत्र बनता है इसका, पानी का जहाज़ बनता है, भूकंप रोधी मकान बनाए जाते हैं।
जी।
और इस पौधा में आपको चाचा जी तीन साल से लेकर के पाँच साल के बाद में इसमें बीज आता है।
जी।
एक पौधा में आपको तीन से पाँच के जी बीज आएगा। बीज का क्या क्या उपयोग होता है जानते हैं?
जी नहीं, उसके बारे में नहीं।
इसके पौधे का जो बीज होता है बहुत ही उपयोगी होता है, यानी बहुत सारे गंभीर बीमारियों का दवाई बनाया जाता है इससे। अस्थमा, कैंसर, ब्लड प्रेशर, मधुमेह, बहुत सारी दवाई बनाई जाती है इस, इस बीज का। इसका बीज आज के डेट में इंटरनेशनल मार्केट में इसका एक हज़ार से बारह सौ रुपये के जी इस बीज का दाम है। अगर लोकल में भी हम इसको बेचना चाहेंगे तो चार सौ से पाँच सौ रुपये, छः सौ रुपये के जी हमारा बिकेगा।
जी।
आ, इस पौधा से चाचा जी संतुष्ट हैं?
जी हाँ, इत्मीनान है ऐसे।
सर्विस आपको मिलता है, समय समय पर लोग आते हैं जांच करने के लिए,
जी हाँ, एकदम एकदम आप बराबर आते जाते रहते हैं। हर आदमी जो है ना फेरा फारी आते जाते रहते हैं, देखते रहते हैं, बताते रहते हैं कि इसमें यह करना है, वो करना है, ऐसे जो
यानी कि जो भी इसमें खरपतवार निकालना होता है, दवा देना होता है, पानी देना होता है, इन सब चीज़ के बारे में कंपनी के लोग गाइडलाइन आपको देते हैं।
जी जी बिल्कुल।
आप कंपनी के सर्विस से संतुष्ट हैं ना?
जी हाँ, एकदम बहुत इत्मीनान से जो है ना काम।
अच्छा, जो पौधा आपका सूख गया था, क्या पौधा वो मिला आपको?
टोटल मिला, उससे फाजिल मिला।
ज़्यादा मिला,
जी हाँ, उससे दो चार पाँच फाजिल मिला।
यानी कि जो कंपनी ने कहा था कि आपको ढाई साल का हम लोग इंश्योरेंस देते हैं पौधा का, उस दरमियान पौधा जो भी डैमेज होगा वो हम आपको पौधा देते हैं।
जी हाँ।
अच्छा चाचा जी, एक चीज़ हमको और बताइए कि जो पौधा आपका सूखा था वो बड़ा होने के बाद कोई पेड़ सूखा है?
जी ना, बड़ा होने के बाद नहीं सूखा है।
यानी जो भी पेड़ सूखा होगा वो सौ से डेढ़ सौ दिन के पहले सूख गया होगा।
जी हाँ, पहले ही सूखा था।
mahogany का एक खासियत है कि एक बार पौधा लग जाएगा उसके बाद ये सूखेगा नहीं।
इसमें पानी भी अगर लग जाता होगा, जल जमाव भी हो जाता होगा, वहाँ भी ये पौधा आपका सूखेगा नहीं। ये पौधा काफ़ी मजबूत होता है और हार्ड वुड लकड़ी होता है। ये पौधा का टू हार्वेस्टिंग होता है, खूब अच्छा आपको इसमें लकड़ी प्राप्त होगा और 15 से 18 साल इसका मैच्योरिटी समय है। और चाचा जी का आपका एक बार नाम बताइए।
मेरा नाम मोहम्मद असद हुआ।
जी, ये कौन सा गांव है
ग्राम ग्राम Kathmaliya eight plus P O Kathmaliya है, भैया ढाका है, ईस्ट ईस्ट चंपारण है, थाना शिकारगंज है।
और थाना आपका? थाना शिकारगंज और शिकारगंज से लगभग ये दो किलोमीटर की दूरी इस प्लॉट की है जहां पर पौधा लगा हुआ है। और इस गांव में बहुत सारे लोग भी लगाए हुए हैं। इस प्लॉट के जस्ट बगल में भी पौधा लगा हुआ है, लेकिन उनका पौधा इस लायक नहीं है।
जी जी।
क्यों उनका पौधा अच्छा नहीं, आपका पौधा क्यों अच्छा है?
उसमें उतना जो है ना कंपनी के तरफ से खाद बीज नहीं दिए, जिसकी वजह से जो है ना।
तो कंपनी आपको फ्री में खाद देती है?
जी नहीं, कंपनी पैसा लिया और खाद दिया और उन्होंने का उनका काम था गाइड करने का, गाइड किए।
जी, यानी कि कंपनी वाले आपको समय समय पे आपके प्लॉट को भी जांच करने आते हैं, उनके प्लॉट को भी आते हैं, लेकिन आपको जैसा बताते हैं आप इसमें वो ट्रीटमेंट करते हैं, खर्च करते हैं और उनको बताते हैं वो नहीं करते हैं।
जी। जी।
इसलिए पौधा यानी कि बिना देख रेख के पौधा नहीं होगा। आप सोचते होंगे कि पौधा लगा देंगे और अपने हिसाब से हो जाएगा, तो अपने हिसाब से तो होगा ही, लेकिन काफ़ी समय लगेगा, बीस साल प्लस समय लगेगा। पौधा को जल्दी रेडी करना है तो थोड़ा इसमें अपना लगाना पड़ेगा हमको।
जी।
और कंपनी के सभी चीज़ से आप सर्विस संतुष्ट हैं?
जी हाँ।
और किसानों को सलाह मशवरा देंगे?
एकदम।
क्या देंगे सलाह?
जो हमारे सामने है उस तरह से जो है ना ढंग से जो है ना उनको बताएंगे सारा जो है ना कैसे क्या करना है ना करना है इसमें।
यानी इससे किसानों का आय बढ़ सकता है,
बिल्कुल आराम से बढ़ेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं।
क्योंकि लकड़ी कभी भी नुकसान देकर नहीं जाती है, कभी भी फ़ायदेमंद होती है। और एक हमारा ये पेड़ इको फ्रेंडली होता है, पर्यावरण के दृष्टिकोण से भी ये पेड़ लगाना चाहिए। हमारा इससे पर्यावरण भी साफ सुथरा रहेगा, हमें शुद्ध ऑक्सीजन मिलेगा। और सभी किसान बंधुओं को ये पेड़ लगाना चाहिए। आपके पास जितना खेत है सभी में मत लगाइए, लेकिन कम से कम दो कट्ठा पाँच कट्ठा में जो जितना आपका क्षमता हो लगाइए, क्योंकि ये आपके आने वाले समय का सहारा है। किसी सर्विसमैन को रिटायरमेंट पेंशन मिलता है, लेकिन किसान को रिटायरमेंट पेंशन नहीं मिलता है। तो एक पेड़ आपका रिटायरमेंट पेंशन के तौर पे काम करेगा और सभी किसान लगाए। और इसी के साथ ही वीडियो समाप्त करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
क्या शुक्रिया।